आप सभी का स्वागत है आपके प्यारे से प्लेटफॉर्म पर। और जैसा कि आपको पता होगा, हमारी आज 14 नवंबर हो चुके हैं और आज के जितने भी Current affairs होंगे आपके, वो हम इस वीडियो में डिस्कस कर लेंगे। तो आपकी जो Current affairs की class है वो अभी यहाँ पर स्टार्ट हो चुके हैं, तो इसके लिए आपको कहीं भी जाने की कोई भी ज़रूरत है नहीं। लोग घंटों घंटों तक जो है Current affairs पढ़ाते हैं, लेकिन हम यहाँ पर 10 मिनट से कम टाइम में सारे Current affairs क्लियर करवा देते हैं और कोई भी Current affairs का क्वेश्चन, कोई भी Current affairs का क्वेश्चन आपका छूटेगा नहीं, इसकी गारंटी मैं खुद दे रहा हूँ आपको। तो यहाँ से शुरू करते हैं आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। हाल ही में जारी किसकी रिपोर्ट के अनुसार विश्व स्तर पर 240 मिलियन बच्चे दिव्यांग हैं? तो मेरे प्यारे दोस्तों, पूरे वर्ल्ड की बात हो रही है कि पूरे वर्ल्ड में 240 मिलियन, मिलियन की बात हो रही है, ना ही 240। तो 240 मिलियन बच्चे जो है वो दिव्यांग है, वो किसकी रिपोर्ट के अनुसार बताया गया है? W H O, World Bank या फिर यूनिसेफ। तो मेरे दोस्तों आपको याद रखना है सीधा यहाँ पर यूनिसेफ। तो यूनिसेफ की जो रिपोर्ट आई है उसने बताया है कि पूरे वर्ल्ड में 240 मिलियन बच्चे ऐसे हैं जो कि दिव्यांग है। ओके दोस्तों, अब हम बात करें कि वो यानी कि W H O, World Bank और यूनिसेफ, इन तीनों के जो है कहते हैं ना कि उसके मुख्य केंद्र कहाँ पर आए हुए हैं, तो नाम याद कर लेना जिनीवा में। कहाँ पर आपका जो जिनीवा है वहाँ पर इन जो है इसके केंद्र आए हैं, मुख्यालय आए हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे राज्यसभा का महासचिव नियुक्त किया गया है? तो आपको पता होगा कि जो राज्यसभा है हमारी, उसके महासचिव जो है वो कौन नियुक्त हुए हाल ही में? अतुल करवाल, पीसी महानोबी, पीसी मोदी, राजीव श्रीवास्तव या फिर इनमें से कोई नहीं। तो मेरे दोस्तों आपको याद रखना है कि जो राज्यसभा है उसके महासचिव के रूप में हाल ही में पीसी महानोबिस जो है उसको अभी नियुक्त किए गए हैं। तो option number B right option बताया गया है, तो इसे याद कर लो अभी के अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फुमियो किशिदा किस देश के फिर से प्रधानमंत्री बने और हेनले जो है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में शीर्ष पर रहा है? तो आपको पता होना चाहिए कि फुमियो किशिदा जो है वो किस देश के प्रधानमंत्री थे। और फिर से बताया गया, अगर आपको पता होगा कि फुमियो किशिदा इस देश के प्रधानमंत्री है फिर तो कोई बात है ही नहीं। तो आपको याद रखना है कि जो फुमियो किशिदा थे वो जापान के जो है प्रधानमंत्री थे और दूसरी बार, लगातार दूसरी बार वो वहाँ के पीएम बन चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे राज्यसभा का नया महासचिव नियुक्त किया गया है? रिपीटेड क्वेश्चन है, देख लेना। ओके, तो अब हम बात करते हैं यहाँ पर हाल ही में माई सर्कल के ब्रांड एम्बेसडर कौन नियुक्त हुए हैं। तो मेरे दोस्तों माई सर माई इलेवन सर्कल जो है पूरा एप्लीकेशन है, आपको पता ही होगा। तो माई इलेवन सर्कल जो है उसके ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो आपको याद कर लेना है मोहम्मद सिराज जो है वो माई इलेवन सर्कल के ब्रांड एम्बेसडर हाल ही में नियुक्त हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जून 2021 में योगासन चैंपियनशिप की मेज़बानी कौन करेगा? तो 2022 जो है उस वक्त जो हमारा पूरा वर्ल्ड लेवल का योगासन चैंपियनशिप होगी उसकी मेज़बानी कौन करेगा? नेपाल करेगा, भारत करेगा या फिर श्रीलंका? तो आपको पता ही होगा भारत का जो इतिहास है, भारत की जो संस्कृति है, पहले से योगासनों पर आधारित है और पहले से हम जो योग से प्रणीत है। तो इसकी वजह से जो है 2022 की जो चैंपियनशिप होगी योगासन की वो हमारा भारत करेगा। तो हमारे लिए गर्व की बात है, पूरे वर्ल्ड लेवल की बात हो रही है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में सबसे तेज two two thousand five hundred T twenty अंतर्राष्ट्रीय रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? आसिफ अली, रोहित शर्मा, बाबर आजम। तो आपको याद कर लेना है कौन सा? Rohit Sharma. Okay, next question, हाल ही में कहाँ किसान भवन और मधुमक्खी पालन सम्मेलन का उद्घाटन किया गया है? तो आपको याद रखना है कि जो हमारा किसान भवन और मधुमक्खी पालक सम्मेलन जो है वो पूरा उत्तराखंड में होगा, नागालैंड में होगा या फिर जम्मू कश्मीर में। तो आपको सीधा टिक करना है कहाँ पर? नागालैंड जो है हमारा वहाँ पर होगा। ओके दोस्तों, तो इसे याद कर ले अभी के अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में तीन दिवसीय राष्ट्रीय स्तर की स्क्वैश जो है प्रतियोगिता कहाँ शुरू हुई है? जयपुर में, भोपाल में, प्रयागराज में। तो आपको पता होगा कि जो हमारा यहाँ पर प्रयागराज है वहाँ पर तीन दिवसीय जो है स्क्वैश की जो है प्रतियोगिता हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत की पहली राष्ट्रीय योगासन स्पोर्ट्स चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ किया गया है? तो हमारा जो स्पोर्ट्स का जो है पूरी आयोजन है राष्ट्रीय योगासन स्पोर्ट्स चैंपियनशिप, उसका जो है आयोजन लखनऊ, भुवनेश्वर या फिर भोपाल में हुआ है। तो आपको याद रखना होगा कि लखनऊ जो है हमारा वहाँ पर हमारी जो है राष्ट्रीय योगासन स्पोर्ट्स चैंपियनशिप का आयोजन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने कहाँ बत्तीसवें हुनर हाट का उद्घाटन किया है? पुणे में, लखनऊ में या फिर रायपुर में? तो आपको याद रखना होगा कि जो स्वास्थ्य मंत्री हमारे कौन है अभी के, तो हमें जो है कमेंट बॉक्स में बता दीजिए हमारे स्वास्थ्य मंत्री कौन है। और बत्तीसवें हुनर हाट का जो उद्घाटन किया गया है वो हमारे लखनऊ में किया गया है। तो option number B right option हो जाएगा। तो आपकी जो Current affairs की class है मेरे दोस्तों यहाँ पर ख़त्म होती है और हमारे जो Current affairs के मार्क्स होते हैं दस में से दस, कोई भी एग्जाम हो आपके हंड्रेड में से हंड्रेड में Current affairs में दिला दूंगा। आप हम पर विश्वास कीजिए और अपनी मेहनत पर विश्वास करिए। Trust on myself and yourself. Okay, तो thank you, thank you very much, have a nice day.